Uttar Pradesh का एक ऐसा शहर जो औद्योगिक नगरी के नाम से जाना जाता है, एक ऐसा शहर जिसका एक दौर रहा कि उसे एशिया का मैनचेस्टर कहा जाता रहा। ये एक ऐसा शहर है उत्तर प्रदेश का जो गंगा के किनारे है और गंगा लगातार यहां पर चर्चा में रहती है, क्योंकि गंगा को साफ करने की जितनी भी योजनाएं केंद्र या राज्य की तरफ से चली वो इस शहर में आकर के ऐसा लगता है कई बार दम तोड़ देती हैं। नमस्कार, मैं शेखर त्रिवेदी। आज दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव का वोट युद्ध उत्तर प्रदेश की औद्योगिक नगरी कानपुर से। तो कानपुर में हमारे साथ जो जनता जनार्दन आई हुई है उसका बहुत बहुत अभिनंदन। और हमारे साथ यहां अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज के बहुत सारे खास मेहमान हैं, आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत है। मैं एक एक कर आप सबका उनसे परिचय कराता हूं। मेरे साथ विकास सम्राट जी हैं, समाजवादी पार्टी का प्रतिनिधित्व करेंगे इस चर्चा में। मेरे साथ रोहित सक्सेना जी हैं, भारतीय जनता पार्टी का प्रतिनिधित्व करेंगे इस चर्चा में। मेरे साथ कृपेश त्रिपाठी जी हैं, कांग्रेस का प्रतिनिधित्व करेंगे इस चर्चा में। मेरे साथ देवी प्रसाद त्रिपाठी जी हैं, बहुजन समाज पार्टी का प्रतिनिधित्व करेंगे। और मेरे साथ आदित्य उत्पल जी हैं, औद्योगिक नगरी है, व्यवसायी हैं। हम आपसे भी समझेंगे कि इस कानपुर शहर में क्या तबीयत है, किस तरीके से इस दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में जनता अपना मूड बना रही है, किस तरीके के मुद्दों के साथ वो इस चुनाव में वोट करने जा रही है। चूंकि हम औद्योगिक नगरी में हैं और कानपुर एक ऐसा शहर है जिससे उत्तर प्रदेश को भी बहुत उम्मीदें हैं, क्योंकि जो विकास की रफ्तार है अगर इस तरीके के शहर और आगे बढ़ें तो यहां से जो गति पैदा होती है वो हमें नई ऊंचाइयों तक ले जाती है। इसलिए परंपरागत रूप से पॉलिटिकल पार्टीज के बजाय मैं आज आदित्य उत्पल जी से इस चर्चा की शुरुआत करूंगा। आदित्य जी, चुनाव बहुतेरे आए आजादी के बाद से, कानपुर एक ऐसा शहर रहा है जो पॉलिटिकली बहुत जागरूक रहा है और खास तौर से उस दौर में जब इसे एशिया का मैनचेस्टर कहा जाता रहा, तमाम एक मिले हैं, मजदूर हैं, तरह तरह के आंदोलन से जुड़ा हुआ एक इतिहास है, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज की सरकारें रही हैं। आज दो हज़ार बाईस के इस विधानसभा चुनाव में आप अपने शहर को एक व्यवसायी होने के नाते और एक नागरिक होने के नाते क्या देखते हैं और किन उम्मीदों के साथ?
देखिए, एक व्यवसायी होने के नाते एक किसी भी व्यापारी की पहली जो मंशा होती है कि उसको व्यापार करने में सहूलियत हो, उसकी लॉ एंड ऑर्डर की शहर की पोजीशन अच्छी हो, उसके जो वर्किंग है, टैक्सेशन की पॉलिसीज़ हैं वो उसके हित में हो, उसको काम करने में आसानी रहे। तो आ, मुझे लगता है इन सारी चीज़ों को देख करके ही व्यापारी अपना वोट करेगा और उस व्यापारी ने भी अपना मन बनाया।
ठीक है, तो ये एक ओपनिंग कमेंट है कि कानपुर शहर जिस वजह से जाना जाता है उसमें किस तरीके की तबीयत लोग रखते हैं और ख़ास तौर से वो वर्ग जिसकी वजह से इस कानपुर शहर की पहचान है। चूंकि विपक्ष का हक पहला होता है कि उसको ये मौका मिले कि वो अपनी बात को दमखम के साथ रख सके। मैं आपसे ये जानना चाहूंगा विकास सम्राट जी की आ, सम्राट जी की आ, जिस तरीके से समाजवादी पार्टी लगातार अपना आ, प्रभाव बढ़ा रही है उत्तर प्रदेश में, कानपुर शहर को लेकर के आपकी क्या रीडिंग है? आपको क्या लगता है कि ये शहर कैसा होना चाहिए और अगर सपा की सरकार आती है तो वो किस तरह से पूरा होगा?
देखिए, कानपुर आपने जैसे कहा कि ये मैनचेस्टर कहा जाता था, और आपने देखा होगा कि पहले यहाँ पर जब से कानपुर को औद्योगिक शहर के नाम से जाना जाता था, अब यहाँ पे जब से नोटबंदी और जी एस टी हुई है तब से मैं लगातार गोविंद नगर विधानसभा से आता हूँ। मैंने देखा वहाँ पर सैकड़ों ऐसी फैक्ट्रियाँ हैं जो बंद हुई हैं। उसके क्या कारण थे वो तो ज़्यादातर व्यापारी भाई बता पाएंगे, लेकिन ये मैं जानता हूँ कि फैक्ट्रियाँ सैकड़ों बंद हुई हैं नोटबंदी और जी एस टी के बाद। और जब ये कोरोना का लहर आई है उसमें तमाम ऐसी फैक्ट्रियां हैं जहां पर पाँच सौ लोग काम करते थे, आज वहां पर सौ लोग काम कर रहे हैं। तो मैं ये कह सकता हूं कि बड़े पैमाने पर लोग बेरोजगार हुए हैं। तो हमारे नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी का विजन ही यही है कि आने वाले समय में वो लोगों को नौकरियां देंगे, नौकरी उपलब्ध कराएंगे, नौजवानों को रोजगार का अवसर देंगे। और डेवलपमेंट की बात अगर आप करते हैं तो जब हमारे नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे तो मैं समझता हूं कि दो दो जो बड़े ओवरब्रिज हमारी विधानसभा में दादा नगर के और सी टी आई के बने हुए आदरणीय अखिलेश यादव जी की देन है, उन्होंने बनवाया था। और भी जितने यहाँ पर मेट्रो लाने वाले हमारे नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी हैं, आने वाले समय में वो डेवलपमेंट को हमेशा प्राथमिकता देते हैं। और जनता ने ये मन बना रखा है, जैसे का आपने कहा कि बहुत बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश में पैर जमा रही समाजवादी पार्टी, तो समाजवादी पार्टी अपना पैर जमा चुकी है और जो उत्तर प्रदेश की जनता है वो परिवर्तन का मन बना चुकी है और परिवर्तन वो करने जा रही है और आदरणीय अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाने जा रही है दो हज़ार बाईस में।
ठीक है, ये ज़रूरी है कि किस तरीके से कांग्रेस जो इस चुनाव में मैं लड़की हूं लड़ सकती हूं, प्रियंका गांधी जो महासचिव हैं कांग्रेस की वो आई हैं और लगातार उन्होंने कोशिश की है अपने साथ महिलाओं को जोड़ने की। क्या उम्मीद आप रखते हैं कांग्रेस से, खासतौर से जिस तरीके की यहाँ पर स्थिति, गठबंधन में तो हमने देखा था कि एक सीट आपकी निकली थी सत्रह में जब आप गठबंधन के साथ में थे, लेकिन अचानक पूरे उत्तर प्रदेश से जब विलुप्त होती है कांग्रेस तो उसमें फिर भी कुछ उम्मीद कानपुर देता है, गृह राज्य मंत्री भी देता है, तो कांग्रेस किस तरीके से इस कानपुर शहर को अपनी बात रख रही है?
देखिए, आपने कहा <clears throat> पहले आ, मैं बात कर लूँ लड़की हूँ लड़ सकती हूँ पे, उत्तर प्रदेश का सारा चुनाव जातियों और धर्म में सिमट गया है पिछले तीस बत्तीस बरस से। कोई भी राजनीतिक दल बात नहीं कर रहा है कि मिलें कैसे लगे, कोई भी राजनीतिक दल बात नहीं कर रहा है कि पावर हाउस कैसे नए लगाए जाएं, कोई भी राजनीतिक दल ये नहीं बात कर रहा है कि औद्योगिक घरानों को या एस एम ई सेक्टर को कैसे बढ़ाया जाए। इस पर बात बंद हो गई है। अब बात होने लगी है कुशवाहा, पाल, यादव, कटियार, सचान, मुसलमान, हिंदू, ईसाई, इन सारी चीज़ों पे एटसेट्रा एटसेट्रा बात होने लग गई है। उस सूरत में जब कोई आधी आबादी की बात नहीं करने निकला, तब हमारी नेता प्रियंका गांधी ने, और लगातार उत्तर प्रदेश में आपके सामने आपके द्वारा दिखाया गया है, चाहे हाथरस रहा हो, चाहे उन्नाव रहा हो, चाहे सोनभद्र रहा हो, चाहे उम्भा रहा हो, जगह जगह महिलाओं के साथ जो जघन्य घटनाएं हुई हैं, जिस कदर उत्पीड़न हुआ है, उस वक्त हमारी नेता प्रियंका गांधी ने ये कहा कि हम आधी आबादी के साथ हैं और हम जब अपना चुनाव लड़ने आएंगे तब हम चालीस प्रतिशत टिकट महिलाओं को देंगे और यदि हम सरकार में आते हैं तो जो हम रोजगार उत्पन्न करने जा रहे हैं उन रोजगारों में भी चालीस प्रतिशत अवसर हम सिर्फ महिलाओं को देंगे। ये वादा हम उत्तर प्रदेश की आबा, आधी आबादी से करके इस चुनाव में आए हैं। अब रही बात कानपुर शहर की, तो इस कानपुर शहर ने, हमारे कानपुर शहर की महान जनता ने बार बार यहाँ कांग्रेस के सम्मान को बढ़ाया, लेकिन जब ये पिछले सात बरस पहले जब ये जादू दिखाना शुरू हुआ, पूरे देश को झूठे वादे करने शुरू हुए, जुमलेबाजी शुरू हुई, तो उस वक्त हमारे हमारे शहर की जनता भी थोड़ा सा उस बहकावे में आई और हमारे ऊपर भरोसा कम किया, दूसरों के ऊपर भरोसा ज़्यादा किया। लेकिन फिर भी हमें गर्व है कि कानपुर शहर ने चाहे पार्लियामेंट का चुनाव रहा हो या महापौर का चुनाव रहा हो, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वोट हासिल करने का काम कानपुर शहर के कांग्रेस को इस शहर की महान जनता ने दिया। रही बात इस विधानसभा चुनाव में, तो हम बात करने आए हैं उत्तर प्रदेश के कराहते बेरोजगार की। स्नातक बेरोजगार जिसका बेरोजगारी दर इक्कीस प्रतिशत होती थी, आज उत्तर प्रदेश में स्नातक बेरोजगारी दर इक्यावन प्रतिशत हो चुकी है। डिप्लोमा होल्डर बेरोजगारी दर जो तेरह प्रतिशत होती थी, तकनीकी डिप्लोमा होल्डर्स, उन तकनीकी डिप्लोमा होल्डर्स की बेरोजगारी दर आज छाछठ प्रतिशत हो चुकी है। तकनीकी स्नातकों की जो बेरोजगारी दर उन्नीस प्रतिशत होती थी, वो आज छियालीस प्रतिशत पर पहुंच चुकी है। लेकिन ये सरकार बड़े बड़े विज्ञापनों के माध्यम से कहती है हमने बहुत कुछ कर दिया है। चैनलों में इतने सारे विज्ञापन आते हैं, अखबारों में आठ आठ दस दस पेज सिर्फ इनके विज्ञापनों से भरे होते हैं। जनता को गुमराह करने का काम किया जा रहा है। कानपुर शहर की महान जनता इनको मुंहतोड़ जवाब देगी। और गठबंधन का हमें नुकसान हुआ था, गठबंधन का हमें नुकसान हुआ था, वरना इस कानपुर शहर में एक नहीं हमारी कम से कम तीन सीटें जीती होती।
ठीक है, तो कृपेश जी ने कांग्रेस की तरफ से अपना पक्ष रखा है। एक बड़ा मजबूत जो दावेदार है या विपक्ष है वो है बहुजन समाज पार्टी। और ख़ास तौर से इस बार के दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में एक पूरी यंग ब्रिगेड को मौका मिल रहा है, क्योंकि जो जमे जमाए नेता हैं उन्होंने अपने आप ही बहुजन समाज पार्टी से किनारा किया है। जनता ऐसे नेताओं को भी अच्छी तरह पहचानती है और इस मौके का फायदा बहन जी ने उठाया, यानी मायावती जी ने उठाया है और एक पूरी यंग ब्रिगेड उन्होंने चुनाव के मैदान में उतार दी है, जिसको नए सिरे से उत्तर प्रदेश इस चुनाव में देख रहा है। देवी प्रसाद जी हमारे साथ हैं। मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि देखिए, जो नया है, नया नौ दिन का पुराना सौ दिन का, ये कहावत तो जरूर है, लेकिन जिस तरीके से आजमाइश होती है उसमें ऐसा लगता है कि प्रयोगधर्मी मायावती इस बार कुछ मायावी करने वाली हैं।
आप निश्चित रूप से ये समझिए कि बहुजन समाज पार्टी आज की तारीख में पूरे भारत को उसका कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने दिया है और उसी कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल के अनुसार equality, fraternity and justice for all, समानता, सबके लिए बराबर न्याय होना चाहिए और सबकी भागीदारी होनी चाहिए, ये प्रिंसिपल को लेके चल रही है। और हमारे यहाँ आपने अभी एक बात कही कि नेता आए और चले गए, हमारे यहाँ नेता केवल एक है, बहन कुमारी आदरणीय मायावती जी, और इसके अलावा कोई और नेता बहुजन समाज पार्टी में नहीं है, क्योंकि हम सब ऊर्जा प्राप्त करते हैं और हम सब आदरणीय बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुयायी हैं और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने पूरे भारत को संविधान दिया है। तो ये बात तो हो गई भारत बहुजन समाज पार्टी के नीतियों की और लोगों के आने जाने की। अब हम बात करते हैं कानपुर के परिप्रेक्ष्य में और उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में। कानपुर मैनचेस्टर निश्चित था एक ज़माने में और खंडहर हब रह गया है। इसके लिए जिम्मेदार कौन है, हमको एक चीज़ ये बताइए। पूर्व में जो लोग यहाँ शासन कर रहे थे, कानपुर का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, कहीं ना कहीं उनके उदासीनता की वजह से आज कानपुर का व्यापार, आज कानपुर का उद्योग कानपुर छोड़ के बाहर जा रहा है। उदाहरण के तौर पे कानपुर का सबसे बड़ा उद्योग दो हैं, या तो चर्म उद्योग है या तो होजरी उद्योग है। चर्म उद्योग का ये देख लीजिए कि अभी आपने गंगा की बात कही, गंगा आदरणीय है, गंगा को साफ होना चाहिए, परंतु टेंडरियां जो लगी हुई हैं चार चार महीने के लिए बंद कर दी जाती हैं जब कुंभ मेला होता है। ये कहा जाता है कि टेंडरियां को हटा के रमईपुर ले जाएगा ले जाया जाएगा और वहाँ एक लेदर पार्क बनाया जाएगा। पाँच साल से हम ये बात सुन रहे हैं, आज तक टेंडरियां क्या उठ के रमईपुर गई हैं? जमीन ले ली गई, वहाँ जाएगी। पर क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। होजरी उद्योग के ले लीजिए, होजरी उद्योग में जी एस टी का ऐसा प्रकोप पड़ा है सात परसेंट से नौ परसेंट बढ़ा के कि होजरी उद्योग जो कानपुर का एक, गोविंद नगर की बात करिए, किदवई नगर की बात करिए, यहाँ ये उद्योग केंद्रित है और ये चरमरा सा गया है। आज ये नौबत आ गई है कि यहाँ का जो होजरी उद्योग वाला है वो बिल्कुल बदहाल है। इसी वजह से यही एक कारण है कि आज अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि ना ही हम उसको वो दे पा रहे हैं नौकरी और ना ही हम उसको ही उद्योग को बढ़ावा दे पा रहे हैं। अब आ जाइए बात यहाँ आम जनता के लिए करने के लिए। हम ये प्रश्न पूछना चाहते हैं इस मंच के माध्यम से कि चाहे चिकित्सा हो, चाहे सुरक्षा हो, चाहे जीविका हो और चाहे शिक्षा हो, चारों मुद्दों में जो वर्तमान सरकार है उत्तर प्रदेश की पूर्ण रूप से विफल साबित हुई है, पूर्ण रूप से विफल साबित हुई। चिकित्सा का उदाहरण ले लें, अभी कोरोना की महामारी हुई है, ये बताइए आम जनता के लिए दो अस्पताल अंग्रेज बना के चले गए, उर्सुला बना गए और हाईलाइट बना गए। उसके बाद किस शासन ने आम जनता के लिए अस्पताल बनाया? आदरणीय काशीराम अस्पताल जो आज रामा देवी में बना हुआ, ये किसकी then है? ये बहन कुमारी मायावती जी की देन है।
ठीक है, ये ओपनिंग कमेंट आ गया है बहुजन समाज पार्टी की तरफ से। अब हम चलते हैं उस पक्ष के पास जो दरअसल सत्ता में है। रोहित सक्सेना जी हमारे साथ में हैं। डॉक्टर रोहित सक्सेना जी भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखेंगे। सक्सेना साहब, आपने लगातार विपक्ष को सुना, जाहिर सी बात है कि आपकी सरकार है और विपक्ष आना चाहता है सत्ता में, तो आपकी सरकार पर तमाम आरोप हैं और साथ साथ कुछ आपने किया भी होगा जिसका आप जिक्र करना चाहेंगे। तो ये सेशन, ये मौका आपके लिए कि आप आरोपों का जवाब दें और बताएं कि कानपुर शहर इस बार अगर आपको चुने तो क्यों चुने।
बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, चूँकि तीन लोगों ने सवाल लगाए हैं तो मुझे थोड़ा समय ज़्यादा चाहिए होगा।
आप अपनी बात रखें जी।
पहला आरोप जैसा लगाया गया और हमारे सपा के साथी ने कहा कि कानपुर औद्योगिक शहर है। जब पाँच साल सपा के शासनकाल था तब क्या ये औद्योगिक शहर नहीं था? कितने घंटे बिजली दी जाती थी कानपुर को? तब तो इंपॉर्टेंट होता था सैफई, मैनपुरी, इटावा, ऐसे जिले। तब तो औद्योगिक शहर नहीं था। तब कभी भी इनको नहीं समझ में आया कि कानपुर में उद्योग धंधे हैं, आगरा में उद्योग धंधे हैं, वो नहीं समझ में आया। दूसरी बात हमारे सपा के साथी ने कही कि मेट्रो, और ये बहुत समय से मीडिया में चलता चला आ रहा है कि मेट्रो का शिलान्यास कहने की कहा जा रहा है कि इन लोगों ने किया। मैं आपको बेसिक अंतर बताऊं, चूंकि मैं पत्रकारिता के भी क्षेत्र से हूं। जब भी कोई ऐसी योजना लागू होती है जिसमें केंद्र और राज्य दोनों शामिल होता है, उसमें अस्सी प्रतिशत अनुदान आता है केंद्र की तरफ से और बीस प्रतिशत अनुदान जाता है राज्य की तरफ से। मुझे बताइए, अखिलेश यादव जी ने मेट्रो का शिलान्यास के बाद कौन सा अनुदान पार पास किया था मेट्रो के लिए? केवल शिलान्यास कर देने से मेट्रो बन जाती है क्या?
ठीक, गल, ये इस तरह के आरोप, मतलब जब तक आपको साइंटिफिक चीज़ें नहीं पता हो इस तरह के आरोप नहीं लगनी चाहिए। दूसरे मेरे कांग्रेस के साथी ने कहा बेटी बचाओ, वो बेटी हूँ लड़ सकती हूँ का जो बात बताया, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। कर्नाटका के कांग्रेस शासित सदन में क्या हुआ ये सबको पता है, क्या कहा गया ये आप सबको पता है। बहुत अशोभनीय है, बहुत निंदनीय है यदि आप सदन में बैठ करके स्पीकर होके बोले कि यदि आप बलात्कार नहीं रोक सकते हैं तो लेटिए और मजे लीजिए। इस तरह से बेटी लड़ेगी? लड़की हूं लड़ सकती हूं कि ब्रांड एम्बेसडर ने कुछ दिन पहले हमारी पार्टी ज्वाइन कर ली। अभी हाल का कल का मामला आपको पता होगा बदायूं का। बदायूं में भी किस तरह से नगर अध्यक्ष पर आरोप लगा करके वहां जो चल रहा है वो आपको पता है। तो केवल नारों से देश नहीं चलता है, इसको प्रत्यक्ष रूप में करके दिखाना पड़ता है। मुझे बहुत अच्छे से याद है, मैं एक चैनल का सी ई ओ हुआ करता था, मैं पिलखुआ एक जगह जा रहा था, वहां मैंने अपने उस समय सपा शासित प्रदेश था, मैंने कहा यार यहाँ इतना सन्नाटा क्यों है? बोले सर यहाँ पे राह चलते लोगों से, उनके परिवार के लोगों से छेड़खानी हो जाती है। और बहुत उसने बहुत गंदी तरह से मुझे बताया। आप मुझे बताइए, आज उत्तर प्रदेश में इस तरह के रोमियो या शाम को जो छह बजे के बाद हुर्र हुर्र बाइक वाले आतंक होते थे, आपको देखने के मिल रहे हैं क्या? उत्तर प्रदेश में जो कानपुर जिस लेवल पे है, उस लेवल के जितने भी शहर हैं उनको समान रूप से बिजली दी जा रही है, उनको समान रूप से सारी सुविधाएं दी जा रही है। पहले के लोगों ने भ्रम फैलाया कि जो मुख्यमंत्री नोएडा जाएगा वो मुख्यमंत्री नहीं रहेगा। ऐसा कोई भ्रम किस लिए फैलाया गया, मैं आपको उसको सीधी तौर पे बताता हूं और बहुत दावे से कहूंगा क्योंकि मैं मीडिया के बैकग्राउंड से आता हूं। सिर्फ इसलिए फैलाया गया ताकि अधिकारियों का सहारा लेकर के, आपको पता है नोएडा अथॉरिटीज में क्या होता था, यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटीज में क्या होता था, U P S I D C में क्या हुआ, यादव सिंह, अरुण मिश्रा ऐसे जीव पैदा हुए जिन्होंने सरकार के लिए धन उगाही करी बिना इस बात के का बिल्कुल भी वो करे हुए, जो एक कहा गया था कि नोएडा अगर कोई जाएगा तो उसकी सरकार नहीं रहेगी। दो दर्जन से अधिक बार माननीय योगी आदित्यनाथ जी नोएडा हो आए हैं और इस भ्रम को दूर करने वाले ये पहले मुख्यमंत्री होंगे जो नोएडा होने के बाद भी दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे। अब आते हैं हमारे बी एस पी के साथी के पास। इन्होंने बताया कि इन्हों इनकी सरकार में एक अस्पताल बना, इनकी सरकार में ताज कॉरिडोर भी हुआ था, इनकी सरकार में यमुना एक्सप्रेसवे घोटाला भी हुआ था, इनकी सरकार में पार्कों के भी घोटाले हुए थे। और मेरे मित्र, मैं आपको बताते हुए बहुत हर्ष महसूस कर रहा हूं और आप सबको भी बताऊंगा आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि आप लोग बहुत चीजों का आकलन नहीं करते हैं। हैलट में जो जच्चा बच्चा अस्पताल है, एन आई सी यू जो है, मुझे बहुत फक्र हो रहा है कहते हुए नॉर्थ इंडिया के किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल से सबसे अच्छा है, आप देख के आइएगा। आज हमारे गरीब भाई बहन, रिक्शे वाले, सब्जी वाले, इनके घर की बेटियों को, इनके घर की पत्नियों को वी I P सुविधा जो आपको प्राइवेट हॉस्पिटल्स में मिलती है वो वहां मिल रही है। ये हमने किया है। जहां तक रही रोजगार की बात, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोरोना ने बहुत डीप इंपैक्ट किया है। फिर मैं कुछ आंकड़े आपके सामने लाना चाहूंगा, वो आंकड़े मेरे नहीं, अंतर्राष्ट्रीय संस्था के हैं। गोल्डमैन सैक्स का अगर आप लोगों ने नाम सुना होगा, भाई साहब ने सुना होगा क्योंकि बिजनेस बैकग्राउंड से हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसके आंकड़े स्वीकार रहे हैं। गोल्डमैन सैक्स का कहना है वर्ल्ड में सबसे अच्छा जो रिकवरी रेट है वो भारत का है। आप आंकड़े चेक कर लीजिएगा, मैं आंकड़ों पे बात करता हूं because मैं मैनेजमेंट फील्ड से हूं, मीडिया के मैनेजमेंट फील्ड से। हमारे बाद अमेरिका है, हमारे बाद चाइना है। उसी गोल्डमैन सैक्स का कहना है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर वर्ल्ड में सबसे ज्यादा भारत का है। कैपिटल एक्सपेंडिचर सर आप बहुत अच्छे से जानते होंगे, आपको भी बता दूं आसान भाषा में क्योंकि रॉकेट साइंस ना लगे। जब आप देश में रोजगार के अवसर बढ़ाते हैं, उसके लिए खर्च करते हैं, तकनीकों को लाते हैं, चीजों को बढ़ाते हैं, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ता है सर, ठीक है। जिस हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री को इस देश में कहा जा रहा था कोलैप्स कर जाएगी, होटल इंडस्ट्री को कहा जा रहा था कोलैप्स कर जाएगी, दस प्रतिशत उसका रिकवरी रेट है, जो कि भारत में किसी अन्य इंडस्ट्री से सबसे अच्छा है। दो हज़ार बाईस में देखिए, जैसा आप सभी जानते हैं कि हमसे पहले जिन लोगों ने शासन किया उन्होंने उत्तर प्रदेश को क्या दिया, और हमने जब पहले के मुख्यमंत्री लड़ते थे कि उत्तर प्रदेश को बीमारू राज्य घोषित करिए, पहला मुख्यमंत्री मिला जिसने पूरे देश में डंका पीटा कि उत्तर प्रदेश नंबर वन है। बताइए गलत है क्या तो? और ऐसे कहा ही नहीं, आज उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला राज्य बन गया है, आज उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा एक्सप्रेसवेज वाला राज्य बन गया है, आज उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा मेडिकल कॉलेज, दो हज़ार सत्रह के पहले सिर्फ सत्रह मेडिकल कॉलेजेस थे उत्तर प्रदेश में, आज उनसठ मेडिकल कॉलेजेस हैं, उनसठ मेडिकल कॉलेजेस बने, उनसठ मेडिकल कॉलेजेस।
ठीक है, ये ठीक है रोहित जी, आ, मैंने मैंने पक्ष लिया, ये ये मत करिए, मैं आऊंगा ब्रेक के बाद आपके पास ही आऊंगा, चिंता मत करिए उसकी। सुनिए, अब ये ये आंकड़े ये आंकड़े आपके लीडर्स ही रख रहे हैं, ये आंकड़े आपके लीडर्स ही रख रहे हैं। इस चर्चा को आगे बढ़ने दीजिए, बढ़ने दीजिए, सब्र रखिए।
ऐसे विकास तो हो ही नहीं पाएगा, जनता ही खड़ी हो जाएगी तब कैसे होगा प्रदर्शन। मैं आपसे जानना चाहूंगा देवी जी की जो जो स्थिति है उसमें हमने ये देखा, चूंकि सात से बारह का एक दरमियानी वक्त ऐसा था जब उत्तर प्रदेश में राजनीति ने करवट ली और फुल फ्लेजेड गवर्नमेंट्स बनना शुरू हुई, और शायद यही वजह है कि आज हम किसी भी एक पार्टी से पलट करके पूछ पाते हैं कि आपके दौर में क्या हुआ। मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि ये जो सत्रह में या उन्नीस में जो गठबंधन का दौर चला, जिस तरीके से कोशिश हुई, क्या आपको लगता है कि ये जो विकास की एक प्रक्रिया है, क्योंकि मुझे याद है नोएडा में एक पुल था जो आपकी सरकार जब दो हज़ार सात में वापस आई, उससे पहले जब मायावती जी मुख्यमंत्री थी तब बन रहा था, फिर वो पांच साल पड़ा रहा, जब साथ में आपकी सरकार आई तो फिर बना। तो क्या एक सरकार जो नहीं आई फर्ज कीजिए, तो अगली सरकार जो आई वो उस प्रोजेक्ट्स को पूरा करे या ना करे? और ये बड़ी चीज है कि वो बनाया तो पुल जनता ही के लिए था, जब आठ या नौ में वो बन के पूरा हुआ तो उसका फायदा पब्लिक ने लिया। तो ये कहां तक उचित है कि साहब आपने ये किया था वो कब पूरा हुआ, हमारे में हुआ, या आप नहीं करेंगे, या उनकी योजना थी, ऐसे क्या विकास की बात हम कर पाएंगे?
ये एक संकीर्ण विचारधारा है कि अगर कोई विकास का काम कर रहा है और उसके बाद किन्हीं कारणों से जनतंत्र का तो ये बहुत बड़ा ये होता है कि आज कोई है कल कोई नहीं है। ये वोट का अधिकार बाबा साहब ने हम लोग को दिया और वोट के अधिकार के कारण हम लोग जनता के आज बीच में जाते हैं और कभी जनता हमको चुनती है कभी नहीं चुनती। पर विकास एक ऐसा मुद्दा है जिसमें बहुजन समाज पार्टी निरंतर एक ही सोच है कि सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय, हर व्यक्ति को सुख मिलना चाहिए। सुख मिलता है विकास से, सुख मिलता है रोजगार से, सुख मिलता है औद्योगिकीकरण से। तो हमारा ये हमेशा सोच रही है, इसी प्रिंसिपल पे हमारी पार्टी चल रही है कि कोई अच्छा कार्य हो रहा है तो उसको आगे बढ़ाना चाहिए और अच्छे कार्य में कभी कोई बाधा उत्पन्न नहीं करना चाहिए। और एक विद्वत हमारे मित्र ने कहा लड़की है लड़ सकती हूँ। अरे हमारी नेता तो कहां से आई और चार बार मुख्यमंत्री बन के रही और क्या उनसे ज्यादा किसी ने लड़ाई लड़ी?
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
मैं ये कहना चाहता हूँ, आज भी लड़ रही है वो।
ये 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 देखिए, ये कानपुर की बारीक सियासत है। आप समझिए कि कैसे एकदम से पूरी जो बात है, जहां बीजेपी दोबारा आने की कोशिश कर रही है, सपा अपना खम ठोक रही है, उसी बीच में बसपा और कांग्रेस, ये बसपा की अपनी तरह की खासियत है और कांग्रेस चूंकि परंपरागत रूप से यहां पर अपनी जड़ों को जमाए रही है, इसलिए कृपेश जी मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि देखिए अब अब हम दूसरे उस पर आ गए हैं, विकास के जो मसले हैं, खासतौर से कानपुर की जो लाल इमली मिल थी उसको शुरू करने के बाद श्री प्रकाश जायसवाल जी केंद्रीय मंत्री थे, उन्होंने कहा कि नहीं मैं शुरू करूंगा, जीते भी उस वादे पर, लेकिन अंततोगत्वा हुआ क्या? मतलब स्थिति यह है कि एक नहीं दर्जनों, कोविड आया, जी एस टी आई, वो तो अभी आया, लेकिन उससे पहले के जो शासन रहे हैं उसका भी जवाब तो जनता को मिलना चाहिए ना।
बिल्कुल, हमारी दस साल यूपीए की गवर्नमेंट थी, इस देश में डॉक्टर मनमोहन सिंह के नेतृत्व में। और हमारे लिए गौरव की बात है, उस वक्त हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मिनिस्टर भी थे, पहले गृह राज्य मंत्री हुआ करते थे, फिर उसके बाद कोयला मंत्री भी हुए। और उन दस सालों में जैसे अभी हमारे तमाम भाइयों ने अपने खाते में गिन ली चीज़ें कि वो तमाम फ्लाईओवर अखिलेश जी ने दे दिए, तमाम अस्पताल यहाँ आ गए, ये सारी चीज़ें गिन ली गई। तो वो सारी चीज़ें, सारे फ्लाईओवर्स कानपुर शहर के अंदर जितने बने हैं, जितने बने हैं मैं कह रहा हूँ, वो सारे के सारे कांग्रेस सरकारों के द्वारा बनवाए हुए हैं। एक चीज़। दूसरी चीज़, जिस वक्त कानपुर शहर बिजली के लिए करा रहा था, कानपुर शहर पानी के लिए करा रहा था, उस वक्त हमारे कानपुर शहर में जे एन आर यू एम के तहत पाँच हज़ार करोड़ रुपए का धन आवंटित किया गया। ये हमारे शहर के सांसद, लोकप्रिय सांसद श्री प्रकाश जायसवाल द्वारा कराया गया था। पाँच हज़ार करोड़ रुपया कानपुर शहर के लिए, उसमें पानी की व्यवस्था समुचित होनी थी, घर घर तक पानी पहुंचना था। ये हमने किया है जो आज ये अपना बता रहे हैं कि हम घर घर पानी पहुंचा रहे हैं। उसमें कानपुर शहर के अंदर वो तमाम देख रहे हैं आप, ए बी सी लाइन पड़ी हुई है, वो सारे सारी व्यवस्थाएं करना, बसेस, लो फ्लोर बसेस, ये सारी चीजें। लेकिन राज्य सरकारों ने क्या किया साहब, हमने तो पैसा वहां से भेज दिया, अब इंप्लीमेंट कराना है राज्य सरकार को। राज्य सरकार ने कहा कि ये सड़क बनी एक बार पहले इसमें गहरी सीवर लाइन पड़ी है, समझिएगा खेल को, गहरी सीवर लाइन डाल करके उस वक्त यहाँ पे नोडल एजेंसी कानपुर की नगर निगम हुआ करती थी और जल निगम काम कर रहा था। अब पैसे कैसे खाए जाएं, तो उस सड़क को एक बार उन्होंने ढक दिया बना करके, दोबारा फिर आए खोदे साहब, ज्वाइंट रह गया था, अब ज्वाइंट करना है, फिर उसको ज्वाइंट किया गया, फिर बनी, फिर उसके बाद तिवार आई कि इसमें साहब छोटी वाली लाइन जोड़नी है, फिर चौथी बार, पांच पांच बार एक सड़क को खोद खोद कर कर बनाया गया। और हमारे पार्षद साहब भी बैठे हुए हैं नगर निगम के, इनकी आंख के सामने कानपुर शहर में जब टेस्टिंग हुई उस पानी की सप्लाई की और गहरी सीवर लाइन की, तो अखबारों में बड़ा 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 कॉलम छपा कि भ्रष्टाचार का फवारा फूटा। ये हेडलाइन होती थी कानपुर के अखबारों में। कौन लोग थे? समाजवादी पार्टी के लोग थे, बहुजन समाज पार्टी के लोग थे, भारतीय जनता पार्टी के लोग थे, जिनकी यहाँ पे सरकारें थी। हमें तो राज्य सरकार में लोगों ने नहीं चुना। कानपुर शहर में बिजली देने के लिए हमने एक बिल्लौर में पावर प्लांट दिया, एक घाटमपुर में पावर प्लांट दिया। इन्होंने कितने पावर प्लांट दिया? आज कह रहे हैं कि बिजली चौबीस घंटे हम देते हैं, लेकिन ये ये क्यों नहीं बताते हैं कि उत्तर प्रदेश देश की सबसे महंगी महंगी बिजली देने वाला राज्य है, ये क्यों नहीं बताते? मैं एक बात और इनसे अपने भारतीय जनता पार्टी के साथी से पूछना चाहूंगा। ये बता रहे हैं कोरोना में बहुत नुकसान हो गया, लेकिन कोरोना में जिन माओ ने अपने लाल खोए ऑक्सीजन न मिलने से, कोरोना में जिन भाइयों ने अपनी बहनें खोई एम्बुलेंस न मिलने से, बेड न मिलने से, दवाइयां न मिलने से, उनको जवाब ये क्या देने जाएंगे? उस वक्त यहाँ के विधायक, यहाँ के सांसद, यहाँ के मंत्री और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कर क्या रहे थे? सब बता रहे थे कि मैं कोरोना पॉजिटिव, मैं घर में आइसोलेटेड हूँ।
ठीक है, ये ये
उस वक्त अगर सड़क पे कोई काम कर रहा था, उस वक्त अगर सड़क पे कोई काम कर रहा था तो यूथ कांग्रेस का हमारा प्रदेश राष्ट्रीय अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास काम कर रहा था, राहुल गांधी काम कर रहे थे, प्रियंका गांधी काम कर रही
हाँ हाँ ठीक है ठीक है ये ठीक है ठीक है ये मैंने इसीलिए पूछा था। देखिए, विकास एक सतत प्रक्रिया है। मेरे ख्याल से जनता जो बात कह रही थी उसको भी जवाब मिलता है। आप भी इस बात को समझिए, आपके शहर में भी ऐसा ही है, किसी ने शुरू किया और कोई उसे कहीं तक लेकर के जाएगा। लेकिन बड़े आरोप इस समय जो लगे हैं कांग्रेस और बहुजन समाज पार्टी की तरफ से, आमतौर पर अलग अलग शहरों में मेरा अनुभव भी ये रहा है, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, कि अक्सर ऐसा होता था कि जो पॉलिटिकल लीडर्स खड़े होते थे तो वो पता नहीं आगे चल करके क्या हो, इसलिए कांग्रेस को सपा वाला स्पेस दे देगा या सपा को बी एस पी वाले ने दे दी, इस तरीके का एक फ्यूचरिस्टिक पॉलिटिक्स होती थी। लेकिन इसीलिए यह कानपुर है कि कान पकड़ के ये पुर्जा पुर्जा निकाल लेता है। अब ये बताइए सम्राट साहब कि आरोप तो आपके ऊपर भी लगातार दोनों तरफ से आ गए हैं, बीजेपी तो लगा ही रही थी, सपा और कांग्रेस ने भी दो दो हाथ करने की ठानी है। ऐसे में ये बात तो सही है कि अखिलेश के दौर में फ्लाईओवर बने, मेट्रो की बात हुई वगैरह वगैरह, लेकिन ये भी चीज़ है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी थीं जिसको लेकर के लोगों के जहन में सवाल हैं जो अभी उठे हैं आपके सामने।
देखिए, हम सबकी बात सुन रहे थे और यहाँ आने से पहले आपने हमको यह बताया था कि गोविंद नगर विधानसभा के कैंडिडेट्स लोग रहेंगे, वहाँ आपकी डिबेट है, ठीक है। यहाँ तो कोई कैंडिडेट्स नहीं दिख रहा है, क्यों नहीं दिख रहा उसका?
थी चीजें। लेकिन राज्य सरकारों ने क्या किया साहब, हमने तो पैसा वहां से भेज दिया, अब इंप्लीमेंट कराना है राज्य सरकार को। राज्य सरकार ने कहा कि ये सड़क बनी एक बार पहले, इसमें गहरी सीवर लाइन पड़ी, समझिएगा खेल को, गहरी सीवर लाइन डाल करके उस वक्त यहाँ पे नोडल एजेंसी कानपुर की नगर निगम हुआ करती थी और जल निगम काम कर रहा था। अब पैसे कैसे खाए जाएं, तो उस सड़क को एक बार उन्होंने ढक दिया बना करके, दोबारा फिर आए खोदे साहब, ज्वाइंट रह गया था, अब ज्वाइंट करना है, फिर उसको ज्वाइंट किया गया, फिर बनी, फिर उसके बाद तिवार आई कि इसमें साहब छोटी वाली लाइन जोड़नी है, फिर चौथी बार, पांच पांच बार एक सड़क को खोद खोद कर कर बनाया गया। और हमारे पार्षद साहब भी बैठे हुए हैं नगर निगम के, इनकी आंख के सामने कानपुर शहर में जब टेस्टिंग हुई उस पानी की सप्लाई की और गहरी सीवर लाइन की, तो अखबारों में बड़ा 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 कॉलम छपा कि भ्रष्टाचार का फवारा फूटा। ये हेडलाइन होती थी कानपुर के अखबारों में। कौन लोग थे? समाजवादी पार्टी के लोग थे, बहुजन समाज पार्टी के लोग थे, भारतीय जनता पार्टी के लोग थे, जिनकी यहाँ पे सरकारें थी। हमें तो राज्य सरकार में लोगों ने नहीं चुना। कानपुर शहर में बिजली देने के लिए हमने एक बिल्लौर में पावर प्लांट दिया, एक घाटमपुर में पावर प्लांट दिया। इन्होंने कितने पावर प्लांट दिया? आज कह रहे हैं कि बिजली चौबीस घंटे हम देते हैं, लेकिन ये ये क्यों नहीं बताते हैं कि उत्तर प्रदेश देश की सबसे महंगी महंगी बिजली देने वाला राज्य है, ये क्यों नहीं बताते हैं?
ठीक ठीक है, हाँ हाँ
मैं एक बात और इनसे अपने भारतीय जनता पार्टी के साथी से पूछना चाहूंगा।
ये बता रहे हैं कोरोना में बहुत नुकसान हो गया, लेकिन कोरोना में जिन माओ ने अपने लाल खोए ऑक्सीजन न मिलने से, कोरोना में जिन भाइयों ने अपनी बहनें खोई एम्बुलेंस न मिलने से, बेड न मिलने से, दवाइयां न मिलने से, उनको जवाब ये क्या देने जाएंगे? उस वक्त यहाँ के विधायक, यहाँ के सांसद, यहाँ के मंत्री और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कर क्या रहे थे? सब बता रहे थे कि मैं कोरोना पॉजिटिव, मैं घर में आइसोलेटेड हूँ।
ठीक है, ये ये
उस वक्त अगर सड़क पे कोई काम कर रहा था, उस वक्त अगर सड़क पे कोई काम कर रहा था तो यूथ कांग्रेस का हमारा प्रदेश राष्ट्रीय अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास काम कर रहा था, राहुल गांधी काम कर रहे थे, प्रियंका गांधी काम कर रही थी।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, ये ठीक है ठीक है, ये मैंने इसीलिए पूछा था। देखिए, विकास एक सतत प्रक्रिया है। मेरे ख्याल से जनता जो बात कह रही थी उसको भी जवाब मिलता है। आप भी इस बात को समझिए, आपके शहर में भी ऐसा ही है, किसी ने शुरू किया और कोई उसे कहीं तक लेकर के जाएगा। लेकिन बड़े आरोप इस समय जो लगे हैं कांग्रेस और बहुजन समाज पार्टी की तरफ से, आमतौर पर अलग अलग शहरों में मेरा अनुभव भी ये रहा है, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, कि अक्सर ऐसा होता था कि जो पॉलिटिकल लीडर्स खड़े होते थे तो वो पता नहीं आगे चल करके क्या हो, इसलिए कांग्रेस को सपा वाला स्पेस दे देगा या सपा को बी एस पी वाले ने दे दी, इस तरीके का एक फ्यूचरिस्टिक पॉलिटिक्स होती थी। लेकिन इसीलिए यह कानपुर है कि कान पकड़ के ये पुर्जा पुर्जा निकाल लेता है। अब ये बताइए सम्राट साहब कि आरोप तो आपके ऊपर भी लगातार दोनों तरफ से आ गए हैं, बीजेपी तो लगा ही रही थी, सपा और कांग्रेस ने भी दो दो हाथ करने की ठानी है। ऐसे में ये बात तो सही है कि अखिलेश के दौर में फ्लाईओवर बने, मेट्रो की बात हुई वगैरह वगैरह, लेकिन ये भी चीज़ है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी थीं जिसको लेकर के लोगों के जहन में सवाल हैं जो अभी उठे हैं आपके सामने।
देखिए, हम सबकी बात सुन रहे थे और यहाँ आने से पहले आपने हमको यह बताया था कि गोविंद नगर विधानसभा के कैंडिडेट्स लोग रहेंगे, वहाँ आपकी डिबेट है, ठीक है। यहाँ तो कोई कैंडिडेट्स नहीं दिख रहा है। क्यों नहीं दिख रहा है उसका कारण यह है, अगर कैंडिडेट्स होते जो इस समय भारतीय जनता पार्टी में प्रतिनिधि हैं, जो जनता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, तो मैं उनका जवाब देता कि मैं किस तरीके से अपनी विधानसभा में ज़मीन पर रह के कोरोना काल में जब वो घरों में छुपे थे तो हम किस तरीके कोरोना काल में मदद किए थे और किस तरीके किस तरीके आदरणीय अखिलेश यादव जी द्वारा चलाई गई एक सौ आठ एम्बुलेंस लोगों की जान बचा रही थी, किस तरीके रेमडेसिविर का भ्रष्टाचार हो रहा था उसी हालत में जो ये अभी गिना रहे थे कि भ्रष्टाचार, एक्सप्रेस वे भ्रष्टाचार, फलाना भ्रष्टाचार, इसी कानपुर शहर के अंदर दो दो लाख तीन तीन लाख रुपए में रेमडेसिविर बिका कि नहीं बिका? तब इनके लोग क्या कर रहे थे? इन्हीं के पार्टी के तमाम बड़े बड़े नेता, मंत्री, विधायक अपने लिए रिजेंसी जैसे बड़े बड़े अस्पतालों में कमरा बुक करा के रखे थे। अपने लिए उन्होंने पहले से रूम बुक करा रखा था कि अगर हमारे फैमिली में किसी को ऑक्सीजन की कमी हो गई, अगर हमारे फैमिली में किसी को जान की दिक्कत हो गई तो हम ले जाकर उसको एडमिट करा देंगे, लेकिन गरीब के साथ कोई खड़ा होने वाला नहीं था। मैं ऐसे तमाम घरों को गिना सकता हूं अपने क्षेत्र में जो लोग ऑक्सीजन की कमी से मर गए। जब वही सरकार के लोग आज बात कर रहे हैं, जब यहाँ की जनता को राशन की ज़रूरत थी, जब यहाँ की जनता को खाने पीने की दिक्कतें थी, तब ये लोग ताली और थाली बजवाते थे। क्या भूल गए?
दर्शकों से मैं कहना चाहता हूं, जब लोगों को खाने पीने की आवश्यकता थी तब आप ताली और थाली बजवाते थे। आज तक जनता नहीं समझ पाई वो थाली पीटने का क्या मतलब था, वो ताली बजाने का क्या मतलब था, बताइए। आज तक जनता समझ पाई? नहीं समझ पाई। और आज जब चुनाव नजदीक में है, जब हम लोग लोकतंत्र के महापर्व में प्रवेश करने जा रहे हैं, तब आप कहते हो कि अब चुनाव नजदीक आ गया है, हम दो महीना राशन की अवधि और बढ़ा दे रहे हैं। आपका इतना बड़ा दिल था, आप जनता से ये कहते कि हम आने वाले पाँच सालों तक फ्री राशन देंगे। आपने ये कहा, आपकी मानसिकता यहीं से समझ में आती। आपने कहा अब हम समय सीमा दो महीना मार्च तक और बढ़ा दे रहे हैं। तो जनता बेवकूफ़ नहीं है, जनता सब जानती है। रही बात बिजली की, भारतीय जनता पार्टी के साथी कह रहे हैं बिजली तो सारी इटावा में जाती थी, यहाँ सब आदमी बैठा सब जानता है। ये हमारे उद्यमी हैं, ये भी जानते हैं। यही कानपुर शहर था, लोगों को यह एहसास होता था दो हज़ार सत्रह में जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, लोगों को यह समझ में आता था कि अब इन्वर्टर का घर में कोई काम नहीं है, लोग इन्वर्टर अपने घरों से धीरे धीरे हटा दिए थे। इन्होंने कितनी यूनिट बिजली नहीं पैदा कर दी बता दें हमको, एक भी ऐसा कारखाना बता दें जो यूनिट बिजली पैदा करने का कारखाना इन्होंने लगाया हो। घाटमपुर में जो बिजली का घर बन रहा है, पनकी में जो बन रहा है, सब आदरणीय अखिलेश यादव जी के समय में बना। और सुनिए, हाँ उन्होंने कहा, मैंने सुना, हाँ प्रस्ताव उन्होंने आया, तो ये तो
वो एक हाँ नहीं, कांग्रेस की तरफ से आया कि प्रस्ताव उधर से भी आया
प्रस्ताव नहीं, प्रस्ताव नहीं, कोयला कोयला
सुन लीजिए, भारत सुनिए
आया था।
डिपार्टमेंट से पैसे आए हैं, कोयला मंत्रालय के पैसे से बन रहा है लकड़ी के अंदर,
सुन लीजिए, भारतीय जनता पार्टी के साथी तो इसको सिरे से खारिज कर रहे हैं ना। इनका मतलब डी पी आर कुछ होता ही नहीं है, डी पी आर कुछ नहीं होता है।
कोयला मंत्रालय के पैसे से बन रहा है।
यहाँ पे अभी क्रिकेट की पिच बनानी हो, अभी यहाँ पे क्रिकेट की पिच बनानी हो तो ऐसे जाइए सीधे बना देंगे।
पैसा आप खर्चा करने वाले हम हैं, जेब हमारी है।
अरे भाई फावड़ा चाहिए, कुदार चाहिए, साफ सफाई करोगे तब ना बनेगा, तो तब ना बनेगा।
अरे तो स्वीकार करिए ना कि पैसे हमारे हैं, मेहनत आपकी है, ये कहिए आप।
तो ये कह रहे हैं कि डी पी आर डी पी आर बनाया आदरणीय अखिलेश यादव जी के समय बना। उस समय के तत्कालीन जो यहाँ के सांसद थे मुरली मनोहर जोशी जी, वहाँ मौके पर मौजूद रहे जब उद्घाटन किया गया। खैर हम ये बात छोड़ देते हैं, लेकिन चुनाव चूंकि नज़दीक है, चुनाव नज़दीक है और ये सबने देखा। आज देखिए उसी एक सौ आठ एम्बुलेंस के क्या हालात हैं। इसी अखबारों में यहाँ पे छपता है कि कई ठो जो है खराब होके बंद पड़ी हैं, उनमें तेल नहीं दे पा रही सरकार। जान बचाया ना आदरणीय अखिलेश यादव जी की जो सोच थी उन्होंने, उसको इन्होंने काम क्या किया, इन्होंने केवल नाम बदला, इन्होंने डायल हंड्रेड का नाम एक सौ बारह कर दिया। भाई क्यों एक सौ बारह कर दिया? आज तक जनता नहीं समझ पा समझ पा रही है कि वन डबल जीरो और वन वन टू में करने से फायदा क्या है। मोबाइल में तो सारे कीपैड होते हैं। तो ये सिर्फ यही काम किए हैं।
ठीक है, तो समाजवादी पार्टी की तरफ से भी जो आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला है उसको कुछ और दम लगी है।
हाँ।
मैं आपसे समझना चाहूंगा रोहित जी, चूंकि कई आरोपों का जवाब आप देते रहेंगे फिर आपकी बात नहीं आ पाएगी। ये बड़ी चीज है कि आ, इलेक्शन के समय पे खास तौर से जो मैनिफेस्टो या वादे इरादे सामने आ रहे हैं, जैसे आम आदमी पार्टी ने अपना मैनिफेस्टो जारी किया, उसमें उन्होंने मुफ्त यूनिट बिजली देने की बात कही, समाजवादी पार्टी ने तो फॉर्म तक भरा है उसके ऊपर। आपने भी दाम को आधा कर दिया। मैं इसलिए इस चर्चा को ला रहा हूं कि हम सारे विषयों को छू सकें। आपने दाम चुनाव से ठीक पहले आधे किए, यानी आप डरे, इस बात से तो इनकार नहीं करेंगे ना?
देखिए, एक बात समझिए, ये एक विपक्ष का एक कह सकते हैं आप नेचर रहा है कि वो जब भी सरकार कुछ करती है उस पर दो आरोप लगते हैं। चुनाव होने वाले होते हैं तब कर दे तो कह देंगे डर गए, चुनाव हो चुके हों कर दे तो कह देखो देखो परिणाम से डर गए।
नहीं, चुनाव होने के बाद तो उधर बढ़े थे दाम, अभी घटे हैं, ठीक है।
आप मुझे एक बात बताइए, दो हज़ार बाईस का दो हज़ार बाईस का एकमात्र ऐसा चुनाव है जो बिना किसी भ्रष्टाचार के आरोप के हो रहा है। भ्रष्टाचार के कोई तथ्य नहीं लेकर के आए। इसके पहले की जितनी सरकारें रहीं, आप बताइए खनन का कितना बड़ा घोटाला हुआ, आपने देखा, एक्सप्रेसवे का हुआ, ताज कॉरिडोर हुआ, टू जी स्पेक्ट्रम हुआ, इस देश में हुए ना घोटाले।
यानी आप ये कह रहे हैं कि आप बीजेपी जो है वो भ्रष्टाचार के मुद्दे पर चुनाव में जा रही है, जो विकास का मुद्दा है वो दोनों पे जा रही है।
यस, बिल्कुल जाए, विकास और भ्रष्टाचार दोनों पे दोनों पे जा रहे हैं।
तो विकास के नाम पर जो बातें सामने से आई हैं कि बहुत सारी ऐसी योजनाएं थी जिसको आपने पूरा किया, और आपने अपना कौन सा परियोजना शुरू की कानपुर के बारे में ही आप बताइए, कितने कारखाने यहां लग गए?
देखिए, एक बात समझिए, जब जैसे हमारे मित्र सूती वस्त्र की बात कर रहे थे, उस समय कानपुर के आसपास कपास की खेती होती थी। उसके बाद कपास की खेती का चलन कानपुर के आसपास से बंद हो गया। अरे रुक अरे रुकिए तो सुन लीजिए भाई, सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए भाई, अरे सुन लीजिए।
अरे ऐसा है,
जूट मिल वगैरह जो चलती थी तो कपास की वजह से चलती थी, और चूंकि महाराष्ट्र से उसके बाद जब जूट मिल चलाने का प्रयास हुआ, जब जूट मिल चलाने का प्रयास हुआ तो महाराष्ट्र से कपास को लाया गया,
हाँ
देखिए मैं
ठीक, मैं आ रहा हूं आ रहा हूं हाँ
जूट को लाया गया, जो कि एक्सपेंसिव साबित हुआ।
एक
तो ये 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 एक कारण उसका भी रहा कि यहाँ जो वो रही।
ठीक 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 आ रहा हूं आ रहा हूं
और वो भी देखिए, एक बात समझिए, मैं आपको आ, मैं
हाँ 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 ठीक है। ये ये रोहित जी, मैं इस चर्चा को थोड़ा सा आगे बढ़ा लेता हूं। देखिए ये दिलचस्प है, मैं इसलिए, आप हूटिंग करोगे तो मामला बिगड़ जाएगा, मैं आपके पास आऊंगा। आप अब रुकिए, अब रुकिए। बीजेपी बीजेपी की बात हमने ली, औद्योगिक शहर में कानपुर शहर है, अभी दूध का दूध पानी का पानी कर रहा हूं मैं, इसीलिए जाना जाता हूं, मैं शेखर इसीलिए जाना जाता हूं कि नगद का धंधा होता है अपना। सर अब ना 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 सवाल मेरा ना, सात से बारह में कौन सा कारखाना कानपुर में लगा बताएंगे बीएसपी?
कानपुर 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 में जो चर्म उद्योग ने दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की की, ये पहले से भी चलता रहा और सात से बारह के बीच में आप सी एल आई के डेटा देख लीजिए कितनी ज्यादा बढ़ोतरी हुई, इसमें आपको मालूम पड़ जाएगा।
सात से बारह फुल फ्लेजेड सरकार, बताइए उत्पल जी।
साहब, मैं तो एक बात अपने सभी मित्रों से पूछना चाहता हूं। मैं सन नवासी से व्यापार में हूं।
हाँ हाँ
सन नवासी से लेकर के पिछले पाँच सालों का अगर हम टेन्योर छोड़ दें तो हम लोग जब बिजली आ जाती थी ना तो व्यापारी खुश हो जाता था, आज बिजली आ गई।
और दिन भर इन्वर्ट वो जनरेटर चलाते चलाते सर के ऊपर में धुक्का धुआं होता था और शोर होता था और आदमी पागल रहता था। तो हमें हम एक व्यापारी की अगर बात करें तो आज जो बिजली मिल रही है, मुझे वो ये अपने ही जवाब देंगे कि वो बिजली किसने दी थी, लेकिन हमें जो मिल रही है वो आज मिल रही है।
हाँ, सात से बारह के बीच में कोई कानपुर में कारखाना लगा?
नहीं, मैं अभी एक चीज़ और कहना चाहता हूँ कि मैं इसी शहर से हूँ जहाँ पर एक पुल बनने के लिए, सी ओ डी का पुल बनने में पंद्रह साल लगे थे।
हाँ
उसी शहर में डेढ़ साल के अंदर नौ किलोमीटर की मेट्रो खड़ी हो जाती है और लोग अपने अपने दावे करेंगे कि हम लाए थे, हम लाए थे। मैं उस पर नहीं, चर्चा में नहीं जाना चाहता, लेकिन एक आम जनता को जब एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है और उसके लिए जब साधन मुहैया होते हैं तो इसकी बातों के जवाब इन मित्रों को जरूर देने चाहिए।
ठीक है, कानपुर शहर जाम के लिए भी जाना जाता है यहां पर, बिल्कुल।
जी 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 ये अनवरगंज रेलवे लाइन जो है ये बंद करने की बात प्रत्येक पार्टी ने न जाने कब कब उठाई है।
हाँ आपने, हाँ
अगर हम शासन में आते हैं तो मैं इस मंच के माध्यम से आश्वस्त करता हूं, मेट्रो तो ऊपर से आप चले जाएंगे, अनवरगंज लाइन अगर बंद हो जाएगी, जाम जो आपने कहा ये स्थिति पूर्ण रूप से कानपुर से दूर हो जाएगा,
क्या हवा की बात है भाई,
चलिए ठीक है, मैं
पूर्ण रूप से
चुनाव है,
कांग्रेस
दूर हो जाएगा।
चुनाव है राज चुनाव है राज्य सरकार का और वादा वादा केंद्र सरकार का।
देखिए एक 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 चीज और, जहां पे आज हम दो हज़ार, अरे कृपेश जी हमें, मैं अपनी बात भी रख लूं थोड़ी सी, दो हज़ार बाईस में जहां हम खड़े हैं और जब हम आजाद हुए थे, चार पांच पीढ़ियां निकल गई सैंतालीस से लेकर के अब तक में, जो भी पार्टी शासन में रही है उसने अपनी तरह से देश को योगदान दिया है, शहर को योगदान दिया है।
बहुत बढ़िया, चुनाव राज्य सरकार का, वादा केंद्र सरकार का। जय हो।
मैं आपसे समझना चाहूंगा कि नवासी में आपकी सरकार थी, हाँ, उस समय मेरे ख्याल से तिवारी जी शायद मुख्यमंत्री थे और ऊर्जा मंत्रालय शायद प्रमोद जी के पास में था, जाते जाते जो सरकार थी।
नरेंद्र तिवारी जी।
नवासी से दो हज़ार बाईस में कानपुर को कांग्रेस कैसे देख रही है? पॉलिटिकल छोड़ दीजिए, औद्योगिक पहचान है, औद्योगिक में बताइए कि क्या कुछ बदला है पिछले तीस पैंतीस साल में।
कानपुर शहर की जो धुआं दे रही थी चिमनियां, पिछले तीस बरस में वो उन्होंने धुआं देना बंद कर दिया है। मैं जिस मोहल्ले से आता हूं, जहां मेरा जन्म हुआ, जहां मैं बड़ा हुआ, हम लोग जब छत में सोते थे तो सफेद चादर कालीन मिलती थी सुबह।
हम्म
सर के बाल शैम्पू इतना ज्यादा करना पड़ता था कि तब जाकर के साफ होते थे। उस परिवेश से बड़ा हुआ हूं। आज तो सब कुछ खत्म है, सारी मिलें बंद पड़ी हुई हैं। खेल चल रहा है कि उन मिलों की बेशकीमती जमीन को बेचा कैसे जाए। विभिन्न सरकारों,
ये आरोप तो कांग्रेस पे भी लगा था जब आपकी थी।
आरोप तो आर, आरोप तो कांग्रेस में विनोद राय की सी ए जी रिपोर्ट से भी लगे थे, जिस जिसपे टू जी स्पेक्ट्रम और कोल स्कैम का, जिसपे अभी विनोद राय ने माफी भी मांगी कि मैंने गलत बोला था।
हम्म
तो आरोप तो लगना काम है। हम तो तथ्यपरक बात कर रहे हैं ना कि विभिन्न सरकारों में कानपुर शहर की जो औद्योगिक ढांचा था, जिसकी वजह से मैनचेस्टर ऑफ इंडिया बोला जाता था, वो खत्म होता चला गया।
हम्म हम्म
अगर यहाँ का चमड़ा उद्योग ना होता तो कानपुर शहर में लाखों लोगों को जो रोजगार मिल रहा है, लाखों परिवार जो पल रहे हैं, वो भी समाप्त हो चुके होते हैं।
हम्म
और इस सरकार में इस सरकार में भरपूर साजिश हुई, उस उद्योग को भी समाप्त कर दिया जाए।
हाँ ठीक, ये एक चीज आपको जरूरी है हमारे दर्शकों के लिए भी जानना कि देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज जो होती हैं, जो सरकार होती है उसे जनता चुनती है और ये उसका धर्म है कि अगर कोई बीमारी महामारी वगैरह आ गया है या आप समाज सेवा में हैं, पॉलिटिकल लीडर हैं, तो ये आपका फर्ज है, आपसे एक्सपेक्टेशन होगी। कोविड के दौर में कोई भी मीडिया वाला ये आ, कह ही नहीं सकता है कि उसके पास फोन नहीं आए, लेकिन सर मैं बड़ी विनम्रता से कहूंगा कि हम लोग कभी जिक्र नहीं करते। अगर एक भी जान हमारे प्रयास से, मीडिया के प्रयास से बची है, हो सकता है हमने आप ही में से किसी की मदद ली हो, लेकिन हम उसका जिक्र कभी नहीं करते। मौत को भुनाना नहीं चाहिए। कोविड एक महामारी है, अमेरिका, यूरोप ऐसे तमाम देश हैं जहां पे लोग अपने जानो माल की हिफाजत नहीं कर पाए। हमसे कई गुना ज़्यादा बड़े देश हैं, तरक्की वाले देश हैं, हमारी पॉपुलेशन ज़्यादा है, बावजूद इसके जो चले गए हमारे लिए उनके मन में पीड़ा है, वो किसी के भी परिवार से हो, लेकिन इसको भुनाना थोड़ा सा मुझे लगता है कि इस चीज को थोड़ा सा हमें रोकना चाहिए। मैं आता हूं, नहीं को प्रबंधन पे मैं आता हूं, उस पर मैं आता हूं, मैं उसका सवाल ही लेने आया हूं। आपने जिक्र किया था कोविड का, मैं एक चीज जरूर जानना चाहूंगा आपसे। नोएडा में एक मल्टी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल बना, बारह में वो बन गया था साहब, बारह में ऑलमोस्ट बना हुआ था, लेकिन हकीकत ये थी कि उस अस्पताल में बारह से सत्रह के बीच में कुत्ते लौटते रहे। हमारी मेरी अपनी रिपोर्ट थी तो साहब, वो मायावती जी के दौर में बना था और बहुत तेजी से बना था, लेकिन अखिलेश जी के दौर में वो रुका रहा। मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि जितनी तेजी से आपने वो आरोप लगाए थे, एक चीज तो ये भी बनती है कि आप उसको मैं क्यों छोड़ दूं, और दूसरी चीज दूसरी चीज बारह से सत्रह के बीच में कानपुर में कितने कारखाने लगे, मैं सबसे पूछ रहा हूं।
बारह से सत्रह के बीच में कानपुर में कितने कारखाने बंद हुए ये बताइए। कारखाने तो जब बंद हुए ना जब नोटबंदी और जी एस टी आई। कारखाने जब बंद हुए नोटबंदी जी एस टी आई, कोरोना काल जब आया, सुन लीजिए, चलते रहे, कंटिन्यू रहे।
मतलब जो चल रहे थे वो चलते रहे। हाँ,
जब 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 जो है नो कोरोना काल आ गया तब चूंकि हमारे विधानसभा में फैक्ट्री एरियाज ज़्यादा हैं, स्लम स्लम एरियाज भी हैं जहां लोग काम करने वाले लोग रहते हैं। मैं उनके बीच में जाता हूं, देखता हूं, मैं समझता हूं, बताते हैं कि भाई मेरे फैक्ट्री में पहले आठ सौ आदमी काम करता था, आज सौ आदमी काम कर रहा है। वो जो छः छः सौ आदमी बेरोजगार हुआ, वो किस वजह से बेरोजगार हुआ, उसकी उसके यहाँ घर में दाल रोटी कैसे चल रही है, इसकी बात कब होगी। अभी इन्होंने कहा कि हमारा तो नंबर वन है, सरकार जो है नंबर वन है योगी जी का। नंबर वन काहे में है? हाथरस में बेटी के साथ क्या हुआ बताइए।
वो अभी बोल दिया उन्होंने, फिर वो टाइम वेस्ट होगा ना, नई बात करिए,
ना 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 सुन लीजिए, काहे में नहीं नहीं काहे में काहे में नंबर वन है। नंबर वन इसी में है कितने नौजवानों को रोजगार मिला।
नई बात करो ना भाई।
यहाँ हमारे सामने इतने लोग बैठे हैं, एक बार कैमरा घुमा दीजिए, आप पूछ लीजिए पाँच साल में किसी के यहाँ सरकारी नौकरी नात रिश्तेदार में लगी हो तो बता दे।
मैं जनता के बीच में जाता हूं, महिलाएं हमसे कहती हैं, देखिए महिलाएं हमसे कहती हैं कि हम लोग महंगाई तो किसी तरीके झेल ले रहे हैं, लेकिन हमने अपने जिन सपनों के साथ अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया था उनका भविष्य बर्बाद हो रहा है। सरकार के पास उनको रोजी रोटी देने की कोई इंतजाम नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि दिन प्रतिदिन भारतीय जनता पार्टी के लोग सरकारी संस्थाएं बनाने के बजाय सरकारी संस्थाएं धीरे धीरे बेचते जा रहे हैं। बताइए, बेचते जा रहे हैं कि नहीं बेचते जा
ठीक है, ये ये एक हिस्सा, एक एक दिलचस्प चीज भी हुई है, जो हमारा एयर इंडिया है उसको टाटा ने पूरी तरीके से टेक ओवर कर लिया। वो टाटा का ही था एक समय पे, उन्होंने ही शुरू किया था और एक रुपया लेते थे जे आर डी टाटा साहब, और वो फायदे में थी। सरकार के पास गई, अलग अलग सरकारें रही, पिछले कई वर्षों की बात है ये, एक एक सरकार की बात नहीं है।
रहे? प्रतिष्ठानों को भी बेचा जा रहा है।
और और अब उसके बाद वापस वो टाटा के पास गया है। हम उम्मीद करते हैं, देखते हैं कि कैसे बदलता है। मैं एक चीज ये जानना चाहूंगा, दो चीजें बड़ी हैं। आ, बड़े इन्वेस्टमेंट समिट हुए, राजधानी लखनऊ में हुए, करोड़ों रुपए का ये बताया गया कि निवेश आ रहा है। वो निवेश है कहाँ और वो धरातल पर लोगों को रोजगार अगर दे रहा है तो वो लोग कहाँ हैं और वो रोजगार कहाँ है?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि कोविड के बाद बेरोजगारी एक बड़ी समस्या बनकर निकली है, लेकिन इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि सरकार ने उसको कंट्रोल करने के लिए पूरी कोशिश करी। ठीक, अभी मैं आपको बताता हूँ, कोविड में जो मौतें हुई, उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ, उत्तर प्रदेश में मैं
मैंने इन्वेस्टमेंट समिट पे सवाल पूछा है सर,
हाँ, बहुत बड़े बड़े
मैं, मैं
रोजगार पे।
विज्ञापन हुए थे, बहुत बड़े बड़े विज्ञापन।
देखिए, हाँ हाँ एक मिनट,
कोविड छोड़ दीजिए, मैंने उसके लिए
यह पूरा विश्व से आ रहा है उद्योगपति व्यापार करने।
सैमसंग सैमसंग का सबसे बड़ा जो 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 फैक्ट्री बनी, जो वर्कशॉप बना है, वो नोएडा में बन गया।
हम्म
ठीक, फिल्म सिटी आपको पता होगा, वर्ल्ड की सबसे top class film city Noida में बनने जा रही है। यही इन्हीं सारे इन्वेस्टमेंट से कैपिटल एक्सपेंडिचर उत्तर प्रदेश का बढ़ा है। ठीक, एक मिनट रुक लीजिए, केवल अरे उसमें ये नहीं बताएंगे ना एम ओ यू कितने साइन करे तो कितने ला पाए थे, नहीं ला पाए थे ना, ये ला भी नहीं पाए थे ना।
एम ओ यू कितने के साइन हुए थे, इम्प्लीमेंट कितना हुआ, कितने साइन हुए थे बताइए ना। तब तो तमाम बड़े विज्ञापन दिए थे कि इतने लाख करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश ले आए हम।
ठीक है, तो फिर एक आंकड़ा मैं भी रख देता हूं।
तो बताइए
देखिए, जब मायावती जी की सरकार थी उन्होंने तमाम योजनाओं का शिलान्यास किया और गुजरात उस समय नंबर वन स्टेट था, उचक करके उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पर आ गया था। ये आप मत भूलिए, जब आप शिलान्यास करते हैं, प्रोजेक्ट्स में पैसा दिखाते हैं बैलेंस शीट पे, तो वो अपग्रेडेशन होता है, लेकिन वो है ना जमीन पे कहाँ है?
मैं जमीन पे ही तो आपको बता रहा हूँ, सैमसंग का जो सबसे बड़ा वो उसका जो वर्कशॉप है नोएडा में डाला गया, ये आपको भी पता है, बहुत अच्छे से पता है।
हाँ हाँ ठीक है, हाँ ठीक है।
फिल्म सिटी हम नोएडा को दे रहे हैं।
कानपुर को क्या मिल रहा है?
जो अमेठी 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 में आप, आप अमेठी में रशिया के साथ मिलकर के हम three nought two nought three का बहुत बड़ा कारखाना लगा रहे हैं। पाँच सौ हेलीकॉप्टर्स जो अभी तक हम डिपेंड होते थे विदेशों से जाकर के खरीदने के, रशिया के साथ मिलकर के हम इंडिया में कारखाना लगा रहे हैं। और रशिया का रक्षा सौदों में सड़सठ परसेंट का योगदान है, जो वर्ल्ड में सबसे बड़ा है।
ठीक है, ठीक
हम उसके साथ पार्टनरशिप में खड़े हो रहे हैं। अभी तक हम उनके क्लाइंट होते थे, आप समझिए, अभी तक हम उनके बायर होते थे, कस्टमर होते थे, अब हम प्रोवाइडर हो रहे हैं।
ठीक है, हाँ हाँ
क्या ये इन्वेस्टमेंट नहीं है?
हम्म।
तो <coughs> बीजेपी के अपनी तरह से लॉजिक हैं, उसको भी जनता अपनी तरह से समझेगी। देखिए, सरकार है, चुनी हुई सरकार है, इन्होंने भी कुछ किया है, उसकी बात रखने का इनको हक है और वो पुरजोर तरीके से रखेंगे, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। अब हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे और ब्रेक के बाद जनता जनार्दन, दरअसल जिसके हाथ में ये दो हज़ार बाईस का चुनाव है, उसकी उम्मीदों के साथ हम इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका बहुत स्वागत है। हम आज कानपुर में हैं और अब कानपुर की जनता से ही हम समझेंगे कि असल में उसके मुद्दे क्या हैं। नेताओं ने जो आपसी तकरार रखी है, अपनी तकरीरें रखी हैं, अपनी बातें रखी हैं, उसके बाद अब बारी जनता की है। आप बताइए कि कानपुर में दो हज़ार बाईस का जो विधानसभा चुनाव है उसमें आप किसी राजनीतिक दल को क्या सोच करके वोट देंगे, क्या समस्या है, क्या मुद्दा है?
मुद्दा मेन है रोजगार का और अपने आप को सुरक्षित रखने का और शिक्षा का।
हम्म
क्योंकि अभी इस दौर में आप देख रहे हैं लगभग कोरोना काल से जब से दो साल हो गया है, सारे सब कुछ सब चीज़ चालू है, सारा फैक्ट्री चालू हो गई, रेलवे चालू हो गया और रोडवे भी चालू हो गई है। लेकिन हमारे जो युवा लोग जो पढ़ रहे हैं, बच्चे जो हमारे स्कूल सारे बंद हैं। इस पे मेन मुद्दा ये है कि हमारे जो बच्चों को जो है शिक्षा नहीं मिल रही है, इनका भविष्य क्या होगा।
ठीक है, बच्चों की शिक्षा का मसला एक अहम मसला है और दूसरा मसला रोजगार का उठा। आप बताएं कि क्या नाम है आपका, क्या करते हैं आप?
अभिषेक अग्रवाल, बिजनेसमैन हूँ।
बिजनेसमैन है। कैसा चल रहा है व्यापार? क्या वास्तव में व्यापार?
नहीं, व्यापार तो इस समय चौपट है।
हम्म
और हम आपसे ये पूछना चाहते हैं बीजेपी के प्रवक्ता से कि अब इनके पाँच साल पूरे हो गए, इनको अपनी रिपोर्ट कार्ड इनको लेकर आना है, लेकिन ये आज भी किराना की बात करते हैं, अस्सी बीस की बात करते हैं कि अस्सी और बीस के बनाम चुनाव है, तो ये अपनी रिपोर्ट कार्ड ला के अपने काम दिखा के वोट क्यों नहीं मांग रहे हैं?
हम्म हम्म ठीक है, ये बीजेपी के लिए सवाल है, हम चलेंगे। आप बताइए कि क्या मसला है इस बार बाईस में कानपुर शहर का?
हमारा मसला बिजली को लेकर के है।
हम्म
बिजली के सपा वादा कर रही कि तीन सौ यूनिट फ्री देगी और भाजपा ने पाँच साल राज किया, भाजपा ने ऐसा क्यों नहीं किया?
हम्म क्यों नहीं किया? मतलब जो फ्री की चीज। अच्छा, एक चीज ये है, मैं आप लोगों से जानना चाहूंगा, ये जो मुफ्त की योजना होती है, ऐसा नहीं है कि ये सरकार कहीं मतलब वो पेड़ लगा है और निकाल लेती है, वो हमारा आपका ही पैसा है जो अलग तरीके से हमें या ज़रूरतमंद को मदद मिलती है। मैं आ चुका हूं आपके पास। तो क्या आपको लगता है कि जो मुफ्त की योजनाएं हैं वो ज्यादा बेहतर है हमारी तरक्की में?
क्यों नहीं सर, जो जनता पैसे टैक्स पेयर होती है उसको कुछ ना कुछ तो मिलना चाहिए ना, कि सब सर सब चीज़ तो हम ही लोग देते हैं।
हम्म
अगर अखिलेश यादव दे रहे हैं तो उसमें क्या गलत है? इन्होंने क्या दिया अभी तक? तो कुछ भी नहीं दिया। इनसे रोजगार मांगो, हमारे पास कुछ है नहीं। इनसे स्वास्थ्य के लिए बोलो, हमारे पास कुछ है नहीं। एक माँ के हाथ में उनका बेटा दम तोड़ देता, कहीं ना स्वास्थ्य सुविधा हमारी सबसे बढ़िया है।
चलो ठीक है, तो ये लोगों को इससे गुरेज नहीं है कि अगर मुफ्त की योजनाएं आती हैं तो उससे गुरेज नहीं है। हाँ आप बताइए क्या मसला? बैठे रहिए बैठे रहिए।
भैया दो सवाल पूछ सकता हूँ जितने भी जितने भी दल हैं।
हाँ आप अपने सवाल रख दीजिए। जी जी।
भैया अभी हमारे रोहित भाई ने बड़ी डिग्री बताई, हम लोग गांव खेड़ा के आदमी हैं, बहुत डिग्री बता के हम समझ नहीं पाए। बोले जो शिलान्यास जो खाली करने से कुछ नहीं होता है। तो अभी जो उनसठ एयरपोर्ट की बात इन्होंने की है वो कितने कंप्लीट हो गए, नंबर एक ये बता दें। नंबर दो, जो भ्रष्टाचार जो जो भ्रष्टाचार की बात ये कर रहे हैं, जितनी भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं, इसी कानपुर के हैलेट में एक डॉक्टर ने उस कोरोना काल में वेंटिलेटर के खिलाफ आवाज उठाई थी कि जितने भी वेंटिलेटर ये ये हैं ये ये सब सब खराब वेंटिलेटर सप्लाई हुए। तत्काल उस डॉक्टर को सस्पेंड कर दिया जाता है। जब डॉक्टरों ने आंदोलन करने की चेतावनी दी जाती है तब उस डॉक्टर को बहाल कर दिया जाता है। और मान्यवर आपको मैं बता दूं कि सरकार जाती है तब भ्रष्टाचार का उजागर होता है। अभी तो आप सरकार में हैं, चाहे वो केंद्र हो चाहे वो प्रदेश हो, आपका भी इतने अच्छे कार्य हैं जो हर आदमी नहीं समझ पा रहा, लेकिन सरकार जाने के बाद आप कितने गंगा में पवित्र हैं, कितने अच्छे हैं, वो सरकार जाने के बाद पता लगेगा।
एक दिलचस्प चीज और भी है, देखिए बीमारी कोरोना की जब आई तो एक नहीं हम दो लहर देख चुके हैं और पूरे पूरे लॉकडाउन भी देख चुके हैं। बड़ी दिलचस्प चीज है, देखिए कुदरत अपने आप को कैसे साफ करती है। आ, लोग सहारनपुर में खड़े होकर के हिमालय की रेंज देख रहे थे। ये कानपुर जहां गंगा की सफाई पर करोड़ों रुपए अलग अलग सरकारों में बहाए गए, क्योंकि गंगा तो साफ हुई नहीं, वो अपने आप साफ हुई थी। वजह क्या थी? हम और आप घरों में कैद थे, उस तरीके का पॉल्यूशन जिन फैक्ट्रियों को हम चलाते हैं, जो नदी नाले जाकर के टेनरीज का पानी मिलता है, वो निकल नहीं रहा था और उसकी वजह से गंगा ने खुद को ही साफ कर लिया। तो कुदरत अपनी तरह से हर चीज कर सकती है, ये कुदरत की ताकत है। आप बताइए कानपुर का मसला क्या है?
सर पहला तो हम भाजपा के जो हमारे खड़े हुए उनसे पूछना चाहते हैं कि नब्बे डॉलर क्रूड हो गया है, अब ये पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे चुनाव के बाद?
हाँ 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 ठीक है, हाँ हाँ
ठीक है। दूसरा सर, जो अभी राम मंदिर में जमीन का सौदा हुआ है वो भ्रष्टाचार की श्रेणी में आता है कि नहीं है?
ठीक है। दो मसले यहाँ सब भी उठे हैं। पाजी आप बताइए, आप बड़ी देर से खामोश बैठे हुए हैं, मैं आपके पास भी आता हूं इधर। आप बताइए कानपुर का क्या मसला है?
कानपुर का मसला ये है कि यहाँ पे रोज़गार का कुछ भी साधन नहीं है।
क्या करते हैं आप?
मैं बिजनेस करता हूँ फायर एक्सटिंग्विशर का।
किस चीज़ का? तो आप तो रोजगार देने वालों में से हैं।
रोज़गार देंगे तब जब हमारे पास रोज़गार होगा, जब हम किसी को पैसा दे पाएंगे।
हम्म
इनसे बिजनेस के मामले में बिल्कुल शून्य है।
कैसे दिक्कत आती है? मतलब वो तो कह रहे हैं कि हमारा बढ़ रहा है, लेकिन ये दिक्कत अरे लॉकडाउन,
दिक्कत क्या आती है, लॉकडाउन लगा देते हैं या तो बंदे को भ्रम में भ्रम में फैला देते हैं कि कोरोना भैया आ गया, इनका जब प्रचार हो जाएगा तो ये कोरोना आ गया। और ये क्या करते हैं, और मेरी बात सुनिए, कोरोना क्या करता है, चुनाव के समय में कोरोना चला जाता है। अब क्या ये कह रहे हैं, जुमला एक ये दिया इन्होंने, सब संसाधन अपने तैयार कर लिए हैं और पब्लिक को ये क्या बता रहे, कोरोना की वजह से हमने लॉकडाउन लगा दिया। अमित शाह जी बिना मास्क के घूमते हैं, भीड़ के घूमते हैं, वो रक्षा मंत्री हैं, उनको कुछ। अखिलेश जी सिर्फ अपने कार्य, कार्य, कार्यालय में उन्होंने आदमी इकट्ठा किया, उन्होंने अपना सम्मान किया तो उनको चिट्ठी आ जाती है।
ठीक
अमित शाह को पूछने की किसी भी अधिकारी में दम नहीं है, अगर वो उसके अंदर दम होगी तो उसको या तो बर्खास्त कर दिया जाएगा या तो उसको हटा दिया जाएगा।
ठीक है, नहीं ये ये बात अपनी तरह से आई है और जिस बात को रखने की कोशिश की है ये भी है। देखिए जो पब्लिक है वो किसी ना किसी पार्टी की समर्थक भी होती है। हो सकता है हम इधर आए, कोई BJP का समर्थक हो वो अपनी तरह से बात कह दे, कांग्रेस वाला अपनी तरह से बात कह दे, तो ये चीज़ें भी चलती हैं, इस बात को भी हमें समझना होगा। मैं इधर से लेता हूँ सवाल, आप बताइए क्या है कानपुर में दो हज़ार बाईस का मसला? बैठे बैठ के बताइए।
देखिए, कानपुर में सबसे मेन जो प्रॉब्लम है, यहाँ पे नवयुवक है जो पढ़ रहा है, जिसके माँ बाप लाखों रुपया लगा के अपने पेट काट के अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, उनके लिए रोज़गार कहीं उपलब्ध नहीं है। गरीब आदमी और गरीब हो गया है और अमीर आदमी और अमीर हो चुका है। और सरकार को ये चाहिए कि सबसे मेन मोटो, जो पब्लिक सुबह उठने के बाद गवर्नमेंट को टैक्स दे रही है, वो सरकार से उम्मीद भी करती है। और जो सत्ता में हम सवाल उसी से पूछेंगे, विपक्ष से हम सवाल पूछ के अपने आप को हम मोल्ड नहीं करेंगे।
चलिए ठीक है, दो चीजें कानपुर की जरूरी हैं, मैंने जनता से भी बात की है, दो चीजें जरूरी हैं जिसका जिक्र आना यहाँ पर लाजमी भी है क्योंकि हम कानपुर शहर में हैं। एक तो ये कि एक चर्चित यहाँ पर एनकाउंटर हुआ, हम्म एक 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 तो वो, और दूसरा कुछ दिनों पहले कानपुर में बड़े पैमाने पर इनकम टैक्स की रेड पड़ी, वो भी बड़ी सुर्खियों में रहा मसला। BJP से ही हम उस चीज को ले लेते हैं। दो चीजें मैं आपसे समझना चाहूंगा। ऐसा कहा जा रहा है कि जो बिकरू कांड हुआ और जो एनकाउंटर हुआ उसमें तो जो पॉलिटिकल बैकग्राउंड था उस शख्स का, उसमें तो सपा और बसपा का बैकग्राउंड था, एनकाउंटर ना करते तो BJP को फायदा था। ये पॉलिटिकल सियासी गलियारों में चर्चा है। तो फिर एनकाउंटर की जरूरत क्यों थी? गिरफ्तार किया जा सकता, गिरफ्तार था भी वो। दूसरी चीज, जो छापे पड़े वो चुनाव से एंड पहले ही क्यों पड़े?
आपके पहले सवाल का जवाब ये है, इस बात को बिल्कुल साफ समझ लीजिए, योगी सरकार में आप कोई भी हो, यदि आप माफिया हैं तो आप उत्तर प्रदेश छोड़ के चले जाइए, वही बेहतर है। उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में किसी का भी, किसी भी माफिया का बिल्कुल चलेगा नहीं काम।
आवाज आ रही है वहां पर?
दूसरा एकमात्र एकमात्र पहला मुख्यमंत्री आप लोगों ने देखा होगा जिसने माफिया की जमीन कब्जा करके गरीबों का आवास बनवाया है, ठीक है ना। इससे पहले उनको टिकट, और इस बार भी आप लिस्ट लिस्ट देख लीजिए, लिस्ट साफ बता रही है, लिस्ट साफ बता रही है कि ये क्या करना चाह रहे हैं। ठीक, दूसरा छापा
ठीक है, छापे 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 में कुछ मिला आपको लगता है वो सक्सेसफुल रहे?
बिल्कुल सक्सेसफुल रहे, बिल्कुल सक्सेसफुल रहे, क्यों नहीं रहे? तीन सौ करोड़ रुपए के आसपास की नकदी बरामद होती है तो आपको दिक्कत हो रही है, आप उस पर आवाज उठा रहे हैं। आपको यह नहीं पूछना चाहिए पैसा कहां से आया था? अगर सरकार ने यह कदम उठा करके छापा डाला, उस पैसे को सरकारी खाते में जमा किया, तो यह खुशी की चीज है, ये अच्छी चीज है।
ठीक ठीक ठीक। अब मैं बिल्कुल आखिरी हिस्से में हूं, ठीक है। अब इस बात, अब इस चर्चा, ठीक है, अब आप दो हज़ार बाईस के वो मसले जिसको लेकर के ये पॉलिटिकल पार्टीज अपना दमखम ठोक रही हैं, मैं आखिरी हिस्से में हूं देवी जी, मैं आपसे ये समझना चाहूँ, कंक्रीट बात कीजिएगा, तीस सेकंड का वक्त है आपके पास, कि आ, इस कानपुर की जनता को आप क्या आश्वासन देंगे, ये आपको वोट क्यों दें? कोई दो चार पांच चीजें जो आप कहना चाहें।
जीविका, शिक्षा, चिकित्सा, सुरक्षा, चार मुद्दों हम लोग कानपुर की जनता को, उत्तर प्रदेश की जनता को बिल्कुल देंगे। और रही बात गलत जैन के यहाँ छापा पड़ गया, खुद ये कितनी ज्यादा एफिशिएंट है सरकार, ये खुद ही दर्शाता है कि अपना पैसा खुद ही पकड़वा दिया इन लोगों ने।
ठीक है, ये ये देखिए, आपने आपने सुना नहीं बी एस पी, आप सुनिए, ये नहीं नहीं ये काउंटर ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपसे कृपेश जी आप जानना चाहूंगा, इस बात को समझिए, आपकी ही बात हो रही है, प्लीज समझिए इस बात को। कृपेश जी, दो हज़ार बाईस के चुनाव में जनता आपको वोट क्यों दे? कोई पांच मसले ऐसे जिसको लेकर के आप जनता के बीच जा रहे हैं, तीस सेकंड आपके पास।
हम ये बताएंगे कि हमको वोट क्यों दे, लेकिन उसके पहले हम बिकरू कांड पे आएंगे।
भाई साहब समय खत्म हो जाएगा, तीस सेकंड है मेरे पास, प्लीज।
भैया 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 भैया, जब बिकरू कांड का अपराधी मारा जाता है या उत्तर प्रदेश का कोई भी दुर्दांत अपराधी मारा जाता है, इस देश के प्रदेश के एक एक नागरिक को खुशी होती है कि अपराध समाप्त होना चाहिए। कोई भी आम आदमी अपराधी का साथ कभी नहीं देता है। लेकिन जब क्रिकेट खेलता हुआ एक माफिया टेलीविजन में दिखाई पड़ता है तो वही उत्तर प्रदेश की जनता पूछती कि ये बरी क्यों है। ट्रैक्टर कार चढ़ाता हुआ कार चढ़ाता हुआ मंत्री का बेटा बचाने की कोशिश करी जाती है और मंत्री का आज तक इस्तीफा नहीं होता। और जब बेशर्मी की हद प्रदेश सरकार से लेकर के केंद्र सरकार तक और राष्ट्रपति तक जब अपना के रखते हैं, तब इस देश की जनता पूछती है कि आपके अंदर क्या जातिवादी सोच है, क्या जातिवादी सोच है या आप व्यक्तिगत माफिया हैं, अपने माफिया माफिया दुश्मनों को निपटाने का काम कर रहे हैं।
अब मुद्दे पे आ जाइए कृपेश जी, मेरा समय खत्म हो रहा है, प्लीज।
अब अब हम बताते हैं आपको हमारे पास पांच मुद्दे कौन से हैं।
हाँ हाँ
हम बेरोजगारी पर वोट मांगने जा रहे हैं, हम बढ़ी हुई महंगाई पे वोट मांगने जा रहे हैं, हम महिला उत्पीड़न पे वोट मांगने जा रहे हैं, हम गिर, गिरते हुए एस एम ई स्ट्रक्चर को बचाने के लिए वोट मांगने जा रहे हैं, हम बेहतर कानून व्यवस्था के लिए वोट मांगने जा रहे हैं।
हाँ, ठीक है, अब मैं सपा पे आता हूं। आप प्लीज तीस सेकंड आपके पास भी हैं, आप अपनी बात रखें। किन मसलों पर जनता आपको वोट दे?
सबसे बड़ा मसला है बेरोजगारी का, और लोगों को मैं ये आपके चैनल माध्यम से कह रहा हूँ कि उत्तर प्रदेश में जनता को ये विश्वास है, अगर कोई नेता है जो झूठ नहीं बोलता तो उसका नाम अखिलेश यादव है, क्योंकि लोग झूठ बोल झूठ सुनते सुनते थक गए हैं पाँच साल से।
ठीक है,
झूठे बोला जा रहा है दो करोड़ नौकरी दे देंगे, तो बेरोजगारी मसला हुआ।
बेरोजगारी बेरोजगारी एक मसला हुआ, और कोई मसला? हाँ हाँ
और जो जनता को सुगमता से राहत पहुंचाने वाली जो हमारे मैनिफेस्टो में लिखा जा रहा है, जो हमारी योजनाएं हैं, हम उसको लेके जनता के बीच में जाएंगे, क्योंकि इसके पहले हमारे नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी ने चरितार्थ किया है कि हम जो कहते हैं वो करते हैं।
ठीक है,
तो जनता से जुड़े जो मुद्दे को वादा हम लोगों ने किया है उसको पूरा करेंगे। इसी विश्वास को लेकर जनता के बीच में जाएंगे।
ठीक है। BJP किन मसलों को लेकर के, मुद्दों को लेकर के दो हज़ार बाईस में जा रही है?
भ्रष्टाचार मुक्त उत्तर प्रदेश और कानून व्यवस्था के तहत जो हम लोगों ने उत्तर प्रदेश में काम किया है, जो महिलाओं को सुरक्षाएं दी हैं, जो कानून व्यवस्था का राज स्थापित किया है, माफियाओं का जो पतन हुआ है, इन सारे मुद्दों पर हम जा रहे हैं क्षेत्र में। और मैं आपको फिर कह रहा हूं आपके चैनल के माध्यम से कि इन सबको दस मार्च को जवाब मिलने वाला है, आप देख लीजिएगा।
ठीक है, मैं आदित्य जी, मैं अब आखिरी में आपसे ये समझना चाहूंगा कि देखिए मुद्दे बड़े कॉमन से हैं, हर पार्टी अपनी तरह से कहती है कि हमने रोजगार दिया, हमने अवसर बनाए, किया भी है सबने अपने अपने दौर में किया होगा, लेकिन हकीकत ये है कि यहाँ पर बैठे हुए जो व्यापारी हैं या उद्योगपति हैं या जो छात्र हैं, यही कल की उम्मीद है। आपने भी जब नवासी में शुरू किया और उसके बाद से जहां तक भी आप पहुंचे हैं, ये आपका दम था कि आपने अलग अलग सरकारों के दौर में अपने उद्योग को बढ़ाया। एक स्पिरिट ऐसी बताइए जिससे हमारे आने वाली पीढ़ी को एक लाइन मिल सके कि वो इन पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं से या सरकारों से कैसे अपने अपने फायदे की बात कर सकती है, क्योंकि कानपुर फायदे का शहर है।
देखिए, मैं एक बात केवल कहना चाहता हूं कि जो भी व्यापारी ये सोच करके काम करेगा कि मुझे अपने काम को पक्के में करना है, proper income tax, proper sales tax या जी एस टी मुझे पे करना है, उस व्यापारी को कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। वो जब तक ये अपेक्षा करता रहेगा कि चोरी के रास्ते चलते रहे, तब तक जी एस टी से भी प्रॉब्लम होती रहेगी, नोटबंदी से भी प्रॉब्लम होती रहेगी और इन चीज़ों से समस्याएं बनती रहेगी, ठीक है ना। तो मेरा केवल कहना यह है कि एक अपने व्यापारियों से मेरी एक निवेदन ये है कि आप अपने सिस्टम पर लाइए चीज़ों को। अगर चीज़ों को सिस्टम पर ले आएंगे तो आपको कहीं भी कोई समस्या नहीं आएंगी। वो पार्टी कोई भी सरकार में आए, ये काम तय करना पार्टी का, जनता का काम है कि कौन सी पार्टी को सरकार में लाना है। लेकिन अगर हम सिस्टम पर चीज़ों को ले आएंगे तो सारी चीज़ें अपने आप से ठीक हो जाएंगी।
ठीक है, एक एक देखिए बिल्कुल आखिरी हिस्सा है, हमने नेताओं की भी बात सुनी है, आपकी भी बात सुनी है। अब एक बात चलते चलते मेरी भी जो मुझे समझ आया, इस बात को समझिए, ये हम सब के फायदे की बात है। ये अपना फायदा देख रहे हैं, आपसे वोट लेंगे तो सरकार बनेगी, तो ऐसा थोड़ी है कि घर घर सब आपको आकर के जो चीज कानपुर शहर ने बताई है इसको पूरे उत्तर प्रदेश के लोग भी समझें। एक चीज ये है कि उत्तर प्रदेश में या किसी भी शहर में परिवर्तन लाने वाली कोई सरकार या किसी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर नहीं है, ये वहां की आम जनता है जो एक दिन जा करके चुनाव के मतदान वाले दिन अपना वोट कास्ट करती है, अपनी तकलीफों, अपने कानूनों के लिहाज से, अपनी उम्मीदों के हिसाब से वो वोट दे करके आती है किसी को भी, लेकिन उसके बाद वो अपने नून तेल लकड़ी में वापस जूझती है, अपने उद्योग धंधों में वापस घुसती है और वहां से वो फिर शुरू करती है कि देखो अब हम आगे क्या कर सकते हैं। तो हमको भी ये सोचना होगा कि अगर बदलना है अपने शहर को, अपनी स्थिति को, अपने प्रदेश को, तो ये सब एक माध्यम है। शुरुआत हमें खुद से करनी होगी। हम जिस चीज को कर रहे हैं उस चीज को बेहतर करें तो आने वाला कल अपने आप बेहतर होगा। और कानपुर से ये बात इसलिए भी लाजमी होती है क्योंकि आज मैंने कानपुर के लोगों से अपील की कि वो कानपुर शहर की पहचान, जो दरअसल एक आ, दाग सा है, किसी के मुंह में अगर पान मसाला हो तो कृपया वो हटा दे, इस बात को इस जनता ने माना है। और आज इस चर्चा में किसी के मुंह में पान मसाला नहीं था और ये कानपुर शहर है। आप इससे अंदाजा लगाइए कि जनता की दृढ़ इच्छा शक्ति कितनी प्रबल होती है कि वो अपनी आदत को अगर बदल दे तो फिर ये सरकारें क्या, कभी इनकी और कभी उनकी। नमस्कार, अगला शहर अगला वोट युद्ध। बहुत बहुत धन्यवाद।